हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, बीएससी स्टूडेंट। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। यहाँ जो आई टेब है यहाँ पे जाके मेरे प्रीवियस metric space की वीडियोस आप देख सकते हैं। अभी तक मैं दो वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ जहां पर मैंने metric space की डेफिनेशन, उसके रिलेटेड कुछ एग्जाम्पल दिए हैं। एंड जो सेकंड वाला वीडियो इसके अंदर मैंने pseudo metric space and discrete metric space के साथ Definition के साथ एग्जाम्पल को यहाँ पे एक्सप्लेन किया है। आज मैं आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरम डिस्कस करूंगा metric space से। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पे कि आ, सबसे पहली जो थ्योरम है बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है। सो स्टूडेंट देखिए फर्स्ट थ्योरम हमारे पास, और फर्स्ट थ्योरम क्या बोलती है कि let X D be the metric space and X Y Z belong to X, then d of xy is greater than equal to mod of dxz minus dyz। तो स्टूडेंट हमारे पास नॉर्मली जब हम किसी भी मैट्रिक की बात करते हैं यहाँ पे, तो जो मैट्रिक की फर्स्ट प्रॉपर्टी हमारे पास क्या होती है स्टूडेंट की, जो मैट्रिक होता है वो हमेशा जीरो और जीरो से बड़ा होना चाहिए। सेकंड प्रॉपर्टी ये होती है कि अगर डी एक्स वाई बराबर जीरो है, it implies if and only if यहाँ पे x is equal to y होता है। एंड जो थर्ड प्रॉपर्टी हमारे पास ये होती है कि d x y is equal to d of y x होता है। एंड फोर्थ प्रॉपर्टी हमारे पास क्या होती है सुनिए यहाँ पे, वो होती है कि d of x y is less than equal to d of x z plus d of z y होता है, राइट। ये हम जानते हैं, क्लियर है, ये हम जानते हैं मैट्रिक के लिए हमारे पास ये होता है। अब हमारे पास ये जो फोर्थ प्रॉपर्टी, इसको देखिए, इसका जस्ट हमारे पास उल्टा यहाँ पे होता है कि अगर बाई चांस प्लस है तो ये बड़ा होगा और अगर यहाँ पे बीच में माइनस साइन है तो ये फिर बड़ा हो जाएगा, राइट। तो हमें ये प्रूव करना है कि माइनस होगा तो ये बड़ा होगा, राइट। तो इसको कैसे प्रूव करेंगे मैं आपको समझाता हूं। इसमें यहाँ पे क्या करेंगे, हम एक ट्रायंगल को ले लेंगे और ट्रायंगल हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, ये हमारे पास एक ट्रायंगल दे रखा है, तो हम फोर्थ प्रॉपर्टी को स्टार्ट करेंगे यहाँ पे। तो हम जानते हैं फोर्थ प्रॉपर्टी, मान लीजिए हमने डी एक्स जेड लिया तो हमारे पास क्या होगा, डी ऑफ, मैंने वाई को बीच में इंट्रोड्यूस किया तो ये आएगा d of y z, clear है। एंड दूसरा मैंने लिया यहाँ पे, हमने यहाँ पे एक्स जेड लिया, एक तो हमने एक्स जेड लिया, एक वाई जेड लेंगे, राइट। सो वाई जेड लेंगे तो हमारे पास क्या होगा सुनिए यहाँ पे ये आएगा वाई जेड, तो मैंने वाई एक्स ले लिया प्लस यहाँ पे हो जाएगा डी ऑफ एक्स जेड, है ना। पर सुन हम जानते हैं कि d of y x, because of the like third property we know that metric में d of x y is equal to हमारे पास क्या होता है, डी ऑफ वाई एक्स होता है। तो सुन जहां पर भी वाई एक्स वहां पे हम एक्स वाई रख देंगे तो ये आएगा हमारे पास y z is less than equal to d of x y plus d of क्या हो जाएगा हमारे पास यहाँ पे एक्स जेड हो जाएगा, राइट। सो यहाँ पे ये जो डी एक्स जेड की जो वैल्यू है इसको उठा के निकालेंगे हम, तो इसमें d x z is equal to, यहाँ पे देखिए यहाँ पे डी एक्स जेड, तो इसमें इसको मैं इधर ले आऊंगा तो ये d x z is greater than d of y z minus d of x y हो जाएगा, राइट। अब आप देख रहे हो सुनिए यहाँ पे कि जो डी एक्स जेड है वो इससे तो छोटा है और इससे बड़ा है, मतलब है ना। तो इन दोनों को हम यहाँ पे बीच में लेंगे तो डी ऑफ एक्स जेड, आप देखिए सुनिए यहाँ पे इसकी जो वैल्यू होगी d of x y plus d of y z, ये हमारे पास ये आएगा और इसकी वैल्यू इससे बड़ी आएगी, मतलब ये आएगा d of y z minus d of x y आ जाएगा, राइट। अब हम क्या करेंगे सुन, डी ऑफ वाई जेड से सबको माइनस करेंगे, राइट। तो डी ऑफ वाई जेड को यहाँ माइनस किया तो यहाँ हमारे पास हो जाएगा d of x y Is less than equal to सुनिए आएगा एक्स जेड एंड ये आएगा माइनस का डी ऑफ वाई जेड हो जाएगा, क्लियर है। एंड then यहाँ पे डी ऑफ वाई जेड हटाएंगे तो सुनिए हमारे पास ये हो जाएगा, राइट, तो डी ऑफ एक्स वाई हो जाएगा, क्लियर है। तो आप देख रहे हो कि इसकी जो वैल्यू वो नेगेटिव और पॉजिटिव आ रही है, तो जब भी ऐसा होता है तो इसका मतलब यहाँ पे मॉडुलस साइन हो जाएगा D of X Z minus D of Y Z, और यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या आएगी, लेस देन इक्वल टू यहाँ पे क्या आ जाएगा स्टूडेंट, डी ऑफ एक्स वाई हो जाएगा, राइट। जब ये मॉड खोलते तो इसकी वैल्यू नेगेटिव और माइनस पॉजिटिव हो जाता है, तो इस तरह से यहाँ पे इसको हम बहुत इजीली प्रूव कर सकते हैं, मतलब ये इक्वल साइन आ जाएगा ना। तो इस तरह से इसको प्रूव करते हैं और यही मैंने यहाँ पे प्रूव करने की कोशिश करी है। सो सुनिए यहाँ पे देखो डी एक्स जेड यहाँ से तो क्या है छोटा, यहाँ से तो छोटा है और यहाँ से डी एक्स जेड क्या आ रहा है, बड़ा आ रहा है, इसका मतलब दोनों कंबाइंड करेंगे तो ये आ जाएगा। फिर यहाँ पे डी ऑफ वाई जेड से हमने क्या कर दिया, इसको माइनस कर दिया, तो हमारे पास ये इसकी वैल्यू हो जाएगी। इस तरह से हम इसको यहाँ पे इजीली प्रूव कर सकते हैं। सो फिर नेक्स्ट थ्योरम देखिए, और नेक्स्ट थ्योरम क्या बोल रही है, let X D be the metric space and X, X dash, Y, Y dash belongs to X, then आपको ये प्रूव करना है कि D of X Y minus D X dash Y dash mod is less than equal to d of x x dash plus d y y dash. So student कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, ध्यान दीजिए। सो स्टूडेंट देखिए इस थ्योरम को, let x d be the metric space and x x dash y y dash belongs to x such that d x y minus d x dash y dash is less than equal to d x x dash plus y y dash. आपको ये प्रूव करना है। स्टूडेंट बहुत सिंपल सा है, आपको ये समझने की जरूरत है। सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे स्टूडेंट, डी एक्स वाई की वैल्यू निकालेंगे, राइट। सो डी एक्स वाई की वैल्यू हम जानते हैं by the fourth property of metric. We know that x, हमने यहाँ पे क्या करा है सुन, यहाँ पे y को, मतलब y को इंट्रोड्यूस किया, एक्चुअली y तो ऑलरेडी है, तो हम x डैश को डालेंगे यहाँ पे, तो x डैश प्लस ये आ जाएगा हमारे पास x डैश y हो जाएगा, राइट। अब हम क्या करेंगे सुन, ये एज इट इज रहने दीजिए, d x y less than equal to ये आ जाएगा हमारे पास x x डैश। सुन यहाँ पे हम क्या करते हैं, y डैश को इंट्रोड्यूस करते हैं इसके अंदर, राइट। तो ये आएगा हमारे पास x dash y dash and plus ये आ जाएगा हमारे पास y डैश y, राइट। अब हम क्या करेंगे सुनिए, x डैश इधर ले आते हैं, तो हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या आएगी, d of x y minus d of x dash y dash is less than equal to ये आ जाएगा हमारे पास डी ऑफ एक्स डैश। और सुनिए जो वाई डैश वाई है इसको हम लिख सकते हैं वाई वाई डैश, राइट, क्योंकि हमारे पास सिमेट्री होती है ना। फिर इसी टाइप से हम यहाँ पे नेक्स्ट अगला वैल्यू लेंगे d of x dash y dash, right. मैं d of x dash y dash लेता हूँ। नाउ डी ऑफ मैंने नया लिया, मतलब इसकी बात करूं मैं, पहले मैंने ये लिखा, अब मैं इसकी वैल्यू निकालूंगा, राइट। अब हमने यहाँ पे क्या करा है स्टूडेंट, सबसे पहले d of x dash, then यहाँ पे मैं एक्स को इंट्रोड्यूस करूंगा तो ये आएगा लेस देन इक्वल टू, है ना, देन ये आएगा प्लस का एक्स वाई डैश हो जाएगा, राइट। अब इसमें यहाँ पे हम वाई को इंट्रोड्यूस करेंगे, राइट, तो ये आएगा हमारे पास x dash y dash is less than equal to d of x dash x plus d of, हमने यहाँ पे वाई को इंट्रोड्यूस किया तो ये आएगा हमारे पास प्लस का d of y y dash आ जाएगा, राइट। अब हम यहाँ चाहते हैं कि जैसे हमने यहाँ पे बनाया था डी एक्स वाई, है ना, minus x dash y dash बनाया था, वैसा ही मैं चाहता हूं कि यहाँ पे भी ऐसा बन जाए। तो इसमें मैं क्या करता हूँ, डी ऑफ एक्स वाई को इधर ले आता हूँ, इस डी एक्स वाई को इधर ले आता हूँ, तो ये आएगा d of x dash y dash minus का ये हो जाएगा हमारे पास d of x y is less than equal to, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, d of x dash x plus d of y y dash हो जाएगा। अब स्टूडेंट हमारे पास यहाँ पे क्या हो रहा है, ये हो रहा है d of x y minus d x dash y dash और ये हो रहा है हमारे पास d x dash y dash minus. तो मैं क्या करता हूँ, माइनस को मल्टीप्लाई करता हूँ इसके अंदर। तो यहाँ पे जैसे माइनस को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा हमारे पास, ये प्लस का हो जाएगा और ये माइनस का हो जाएगा, राइट, एंड ये साइन चेंज हो जाएगा। स्टूडेंट साइन चेंज होगा तो यहाँ पे ये माइनस मैंने बाहर ले लिया, तो ये आएगा हमारे पास d of x dash x and ये आएगा हमारे पास plus d of y y dash हो जाएगा, राइट। अब हम जानते हैं कि इसकी जो वैल्यू है स्टूडेंट, इसकी जो वैल्यू है ये आप देख रहे हो स्टूडेंट, इसकी वैल्यू इससे तो छोटी है और इससे हमारे पास क्या है, बड़ी है। तो ये दोनों को हम कंबाइंड करेंगे तो स्टूडेंट मैं यहाँ थोड़ा सा अलग कलर में लिखता हूँ। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो डी ऑफ एक्स वाई है, ध्यान दीजिएगा, ये d of x y minus d of x dash y dash है, ये बड़ा है, किससे बड़ा है भैया, इससे बड़ा है, राइट। तो ये इससे बड़ा है तो मैं माइनस क्या करता हूँ, इसको लिख देता हूँ यहाँ पे माइनस का d of x dash x है ना, माइनस मैं काम करता हूँ माइनस का लिख देता हूँ यहाँ पे d of y y dash आ जाएगा। एंड ये इससे क्या है, इससे तो बड़ा है और इससे ये क्या है, छोटा है। तो मैं लिख देता हूँ ये आएगा हमारे पास d of x x dash and plus d of y y dash आ जाएगा, राइट। ये हमारे पास इसकी क्या आ जाएगी, वैल्यू आ जाएगी, राइट। अब हम क्या करें सुन, यहाँ पे किससे हम यहाँ पे ऐड करें, तो स्टूडेंट मुझे लगता है यहाँ पे डी एक्स एक्स डैश से हम क्या करते हैं, इसको ऐड कर देते हैं। सो स्टूडेंट आप देखिए इसकी वैल्यू इससे बड़ी, इससे छोटी है और इससे बड़ी है, इसका मतलब यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, ये आएगा d of x y minus d of x dash y dash is mod आ जाएगा यहाँ पे is less than equal to, यहाँ पे क्या आएगा d of x x dash minus d of plus d of y y dash हो जाएगा। तो स्टूडेंट इस तरह से यहाँ पे इसको हम बहुत ईजिली प्रूव कर सकते हैं। मैं आपको वापस समझा देता हूं कि मैंने किया क्या है, मैं यहाँ पे अब समझा रहा हूं। सुनिए डी एक्स वाई, इसमें एक्स डैश को मैंने इंट्रोड्यूस किया, फिर एक्स डैश के साथ मैंने वापस वाई डैश को डाल दिया, तो ये हमारे पास ये रिलेशन इसके बराबर आ गया। अब ये एक्स डैश वाई डैश को इधर ले आएंगे, फिर इसी टाइप से हम d x dash y dash को लेंगे, यहाँ पे यहाँ पे हमने एक्स को डाला, फिर इसके अंदर वापस वाई को करेंगे, फिर वापस d x dash y dash minus d x y ले लेंगे, फिर दोनों को हम यहाँ पे क्या करेंगे स्टूडेंट, कंपेयर करेंगे और कंपेयर करके बहुत इजीली यहाँ पे इसको हम सॉल्व कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे हमारे पास ये d x y minus d x dash y dash हो रहा था और यहाँ से आ रहा था जो दूसरी इक्वेशन थी उससे आ रहा था डी एक्स डैश माइनस ये। अब दोनों को हम सेम बनाना चाहते तो आप यहाँ पे माइनस कॉमन निकाल दीजिए, माइनस कॉमन निकालेंगे तो ये आ जाएगा। अब हम जानते हैं कि इसकी जो वैल्यू है, समझना, इसकी वैल्यू इससे तो छोटी है और इससे क्या है, ये बड़ी है, तो दोनों को ये बीच में इस तरह से लिख दिया रहा है, ये इससे तो बड़ी है और इससे क्या है, छोटी, यहाँ आ गया। अब इसमें मॉडुलस लगा के इसको हम बहुत इजीली प्रूव कर सकते हैं, राइट। तो इस तरह से इसको हम यहाँ पे प्रूव करते हैं। इसमें नेक्स्ट देखिए आप, अगला जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा जाता है कि let X D be the metric space and D star define as this. ये डी स्टार हमें दे रखा है कि d of x y is equal to d x y upon one plus d x y. तो सुनिए जो डी एक्स वाई ये मैट्रिक है और आपको प्रूव करना है कि डी स्टार एक्स वाई भी क्या होगी, मैट्रिक होगी, राइट। तो सुन बहुत इजीली आप यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं। कैसे करेंगे सुन, सबसे पहले हम जानते हैं कि चूंकि डी एक्स वाई अगर हमारे पास मैट्रिक है तो ये जीरो और जीरो से बड़ा होता है फर्स्ट प्रॉपर्टी से। अगर ये जीरो और जीरो से बड़ा है तो हम जानते हैं इसकी वैल्यू फिर जीरो और जीरो, क्योंकि ये जीरो से बड़ा, ये जीरो से बड़ा तो ये भी जीरो से बड़ा होगा, और अगर ये जीरो से बड़ा है तो इसमें डी स्टार एक्स वाई भी क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा। तो फर्स्ट प्रॉपर्टी हमारे पास प्रूव हो जाएगी। अब सेकंड प्रॉपर्टी ये है कि अगर देखो हम, हमें करना क्या, देखो हमें करना क्या, हमें एक तो ये प्रूव करना है कि डी स्टार एक्स वाई क्या होना चाहिए, जीरो और जीरो से बड़ा होना चाहिए। सेकंड हमें ये प्रूव करना है कि डी स्टार एक्स वाई अगर जीरो है If and only if यहाँ पे x is equal to क्या होगा, y होगा। थर्ड प्रॉपर्टी हम यहाँ पे ये प्रूव करेंगे कि d star x y is equal to क्या आएगा, d star of y x हो जाएगा, राइट। एंड फोर्थ प्रॉपर्टी हम यहाँ पे ये प्रूव करेंगे कि d star of x y is less than equal to d star of x z plus d star of y z y, right. ये हमें प्रूव करना, राइट। तो देखो फर्स्ट तो मैं प्रूव कर चुका हूँ, सेकंड प्रूव करेंगे, है ना। क्या करा है इसको हमने बराबर जीरो पुट कर दिया। अगर इसको जीरो पुट किया तो हम जानते हैं कि जब हमारे पास d star x y zero put करेंगे तो ये अगर जीरो रखा हमने, अगर इसकी वैल्यू हमारे पास जीरो होगी तो इसमें इसकी वैल्यू जीरो कब होगी, जब ये जीरो हो जाए। और अगर ये जीरो कब होता है, चूंकि डी एक्स वाई तो मैट्रिक है, ये जीरो कब होता है, जब एक्स इज इक्वल टू क्या होता है, वाई होता है, इफ एंड ओनली। तो भैया ये जीरो होगा जब एक्स इज इक्वल टू वाई है, तो ये इसका मतलब ये भी जीरो होगा जब एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। तो ये भी हमारे पास क्या हो जाएगा, डायरेक्ट प्रूव हो जाएगा। सुन थर्ड की बात करेंगे तो थर्ड के लिए हम जानते हैं कि अगर आप ये समझते हो यहाँ पे कि सुन हम जानते हैं कि d of x y upon one plus d of x y, हम जानते हैं कि ये मैट्रिक होता है, तो इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं, कैसा लिख सकते हैं, y x upon one plus d of y x हो जाएगा, राइट। और हम जानते हैं सुन ये हमारे पास क्या होता है, d star of y x होता है, और सुन ये वैल्यू हमारे पास क्या होती है, सुन d star of x y होती है। तो भैया ये भी हमारे पास प्रूव हो गया, राइट। तो ये सिमेट्री वाली कंसेप्ट भी हमारे पास प्रूव हो गया। अब हमें लास्ट प्रूव करना है ट्रायंगल इनइक्वालिटी, राइट। तो ट्रायंगल इनइक्वालिटी कैसे प्रूव करेंगे यहाँ पे, तो स्टूडेंट हम यहाँ पे थोड़ा सा कंसेप्ट लगाएंगे। सो स्टूडेंट देखिए फोर्थ पॉइंट कैसे प्रूव करेंगे यहाँ पे, तो d star of x y हमारे पास यहाँ दे रखा है d of x y upon one plus ये आएगा हमारे पास डी ऑफ एक्स वाई। इसमें यहाँ वन ऐड करेंगे, वन सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो ये आएगा हमारे पास d star of x y is equal to, इसको अलग डिवाइड करेंगे तो one upon one plus d of x y हो जाएगा। नाउ अब हम क्या करेंगे, सुनिए यहाँ पे ट्रायंगल इनइक्वालिटी लगाएंगे। तो जैसे ट्रायंगल इनइक्वालिटी लगाएंगे हम यहाँ पे, तो सुनिए ये हमारे पास क्या होगा, लेस देन हो जाएगा वन माइनस ये आएगा one plus d of x z plus d of z y हो जाएगा, राइट। अब इसका एलसीएम ले लीजिए आप, तो सुनिए आएगा d star of x y is is less than equal to, इसका एलसीएम लेंगे तो जैसे ये ऊपर जाएगा तो वन से वन कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे हमारे पास होगा ये d of x z plus d of z y upon one plus d of x z plus d of z y हो जाएगा, क्योंकि जैसे एलसीएम लेंगे तो वन से वन क्या हो जाएगा, कैंसिल। अब इसको अलग अलग कर दीजिए। सो स्टूडेंट यहाँ पे क्या करेंगे, d of x y is equal to, हम इसको अलग अलग करेंगे तो ये आएगा हमारे पास d of x z upon one plus ये आएगा हमारे पास d of x z plus d of z y हो जाएगा, एंड प्लस ये आएगा हमारे पास d of z y divided by one plus ये आएगा हमारे पास d of x z plus d of z y हो जाएगा, राइट। इसलिए हम क्या करेंगे यहाँ पे, अब हम चाहते हैं इसको प्रूव करना, तो हमारे पास यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि ये वैल्यू ऑलरेडी बड़ी है, अगर मैं इसको जीरो ले लूँ तो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है क्योंकि बड़ी रहेगी, और यहाँ पे भी अगर हम इसको जीरो ले लें तो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, राइट। तो इसलिए हम क्या करेंगे, वापस इसको थोड़ा सिस्टमेटिक लिखता हूँ, तो ये आएगा हमारे पास d star of x y is less than equal to, ये आएगा हमारे पास d of x z अपॉन वन प्लस ये आएगा हमारे पास d of x z plus ये आएगा हमारे पास d of z y divided by हमारे पास one of plus d of z y आ जाएगा, क्योंकि हमने इसको हटा दिया और हम जानते हैं कि इसकी जो वैल्यू होगी, मैं इसको यहाँ लिख देता हूँ, तो d star of x y is less than equal to, student हम इसको लिख सकते हैं d star of x z and ये आ जाएगा हमारे पास d star of z y, right. ये हमारी ट्रायंगल इनइक्वालिटी यहाँ पे क्या हो जाएगी, प्रूव हो जाएगी। तो इस तरह से यहाँ पे इसको हम बहुत इजीली प्रूव कर सकते हैं और यही मैंने यहाँ पे किया है। मैं आपको बता दूं स्टूडेंट, यहाँ पे हमने वही करा, वन को ऐड करा, वन को सेपरेट करा, देन इसको हमने ट्रायंगल इनइक्वालिटी लगा दी, देन स्टूडेंट इसको अलग अलग करा, देन इसको मैंने जीरो पुट कर दिया, उसको जीरो कर दिया, देन इसको हम सिंप्लीफाई कर देंगे। तो इस तरह से यहाँ पर ट्रायंगल इनइक्वालिटी प्रूव हो जाएगी, राइट। तो स्टूडेंट मुझे लगता है कि आपको ये बहुत अच्छा समझ में आया होगा। सो स्टूडेंट कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर बताइए। और नेक्स्ट जो मैं टॉपिक लेके आने वाला हूँ Metric Space में वो है क्लोज्ड एंड ओपन का बहुत अच्छा Concept होता है, वो मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। सो स्टूडेंट लास्ट में मेरी वीडियोस आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेरी Metric Space की पूरी प्लेलिस्ट दिख जाएगी और यहाँ पे मेरे जो रियल एनालिसिस की पूरा प्लेलिस्ट आपको यहाँ पे जाके देख सकते हैं। और इसमें मेरा नया चैनल है जिसमें मैं IIT-JAM, CSIR NET और GATE काफी अच्छे वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ, वो जाके आप देख सकते हैं। और इसमें ये मेरा पुराना चैनल है जहाँ पे मैं वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ। So thank you so much. कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।